हेलो दोस्तों, welcome to fundamental trader. आज की इस वीडियो में मैं डिश टीवी के स्टॉक को लेकर आया हूँ। और डिश टीवी के अंदर बहुत ही अच्छी तेज़ी भी बनी हुई थी और इस तेज़ी का जो रीज़न था, ये आप देखो, ये जो तेज़ी बन रही है वीकली चार्ट है, एक्चुअली मैं डेली चार्ट पे आता हूँ। अब देखो डेली चार्ट पे अब देखो ये तेज़ी है, ठीक है, हायर टॉप हायर बॉटम बन रही थी, ये देख लो। तो हायर टॉप हायर बॉटम जो ये बन रही थी और जो ये जो तेज़ी थी, इसका रीज़न था कि कंपनी ने जो है अपनी लॉस को, अपने लॉस को जो है वो कम कर लिया है, ठीक है, और प्रॉफिट जो है वो इंक्रीज हुई है पिछले ईयर, ईयर ऑन ईयर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, 2020 और 2021 में। तो ये जो लॉस है ओवरऑल देखिए कंपनी अभी भी लॉस में है, ठीक है, कंपनी जो है वो अभी भी लॉस में है, लेकिन ये लॉस को 2021 में आधी कर ली है इसने। ये जो लॉस थी वो अब आधी हो गई है, मतलब आधा प्रॉफिट है। और जिस तरह से ये चल रहा है, अगर ये अ, काम करता रहा तो आने वाले जो साल है 2022 तक ये कंपनी प्रॉफिट में आ सकती है। और दूसरा रीज़न था इसके अंदर तेज़ी के पीछे का, वो था क्वार्टर के रिजल्ट्स। देखो क्वार्टर के जो रिजल्ट आए, जो Q1 के रिजल्ट आए, वो काफ़ी बेहतर थे पिछले साल 2020 के जो जून के रिजल्ट थे, मतलब क्वार्टर वन के जो रिजल्ट थे, जहाँ पे भी कंपनी ने प्रॉफिट शो किया, कंपनी रिकवरी के स्टेज पे आती हुई दिखाई दे रही है। थर्ड रीज़न है जो इसके अंदर जो तेज़ी आई थी वो था जील के अंदर जो शिफ्टिंग हुई है, प्रोमोटर्स की शिफ्टिंग हुई है, और जो जील के अंदर जो मीटिंग हुई थी कल, कल आपको सबको पता था जील की स्टॉक जो है 40% जो जूम कर गई। तो जील की इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि जो एस्सेल ग्रुप है, एस्सेल ग्रुप है उसकी ही कंपनी है डिश टीवी, डिश टीवी इसकी ही कंपनी है, और जील भी जो है वो एस्सेल ग्रुप की ही कंपनी है। तो एस्सेल ग्रुप की ही बहुत सारी कंपनी है, जी लर्न है और भी जी के जितने भी ब्रांड है वो सब इसकी ही कंपनी है, डिश टीवी इसकी ही कंपनी है, जील भी जो है वो एस्सेल ग्रुप की ही कंपनी है। तो एस्सेल ग्रुप के अंदर जो ये सिचुएशन आए, जो ये बोर्ड के मेंबर्स है उनके अंदर जो रीसफल हुई, जो चेंजेस हुई, जिसकी वजह से झील के अंदर बहुत ज़्यादा तेज़ी हुई थी और इसके अंदर भी आप देखोगे तो बहुत ही अच्छी तेज़ी आई थी कल के दिन पे। पिछले दो दिन में देखिए अपर सर्किट लग रहे थे, आप ये देखो कितने अच्छे से अपर सर्किट लग रही थी, लेकिन लोग इस तेज़ी में बाय किए थे, इसी तेज़ी में लोगों ने बाय किया और आज के दिन जो है उसे ट्रैप किया गया। आप देखो एक हाई बनाई ट्वेंटी थ्री रुपीज़ के हाई बनाई, उसके बाद आज जो है वो एक ट्रैपिंग कैंडल, एक बेयरिश कैंडल बना दी है।
तो देखना है कि कल की जो कैंडल है वो क्या होती है। अगर कल की जो कैंडल है वो इस लो को ब्रेक कर देती है, आज के लो को ब्रेक करके नीचे जाती है, तो ये एक बेयरिश मोमेंटम बन जाएगा। और अगर इस लो को ब्रेक नहीं करती है, होल्ड कर लेती है, तो ऑफकोर्स यहाँ से ये और ऊपर जा सकता है। वीकली चार्ट पे मैं आपको इसके कंडीशन बता देता हूँ। ये जो है कंपनी पहले से डूब चुकी थी, एक टाइम था जब ये नीलामी पे आ गई थी ये कंपनी डिश टीवी जो है। डिश टीवी की ये वीकली चार्ट आप एक बार चार्ट को देख लो, इसकी जो ट्रेंड रही है वो डाउन ट्रेंड है, ठीक है। अभी यहाँ पे ये कंसोलिडेट होके थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है और जो कंपनी का जो रिजल्ट्स हैं वो थोड़ी काफ़ी अच्छी है, एक रिकवरी के साइड दि, दिखाई देता है, एक हिंट है कि शायद कंपनी रिकवरी करते हुए दिखाई दे रही है। और जो अभी बोर्ड ऑफ मेंबर्स की जो चेंजेस आई है, जो बोर्ड ऑफ मेंबर्स हैं उसमें जो चेंजेस आई है, हो सकता है कंपनी और अच्छा परफॉर्म कर सकती है आने वाले दिनों में, क्योंकि झील के अंदर भी इसकी वजह से ही तेज़ी आई है। तो ऐसे में आपको बोलूँगा कि आप देख लो ये चार्ट तो है, वो जो चार्ट है वो बिल्कुल भी अच्छे संकेत नहीं देते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन जो क्वार्टर का रिजल्ट्स है, जो ईयरली रिजल्ट्स हैं वो, आ, वो बता रहे हैं कि आने वाले टाइम में अच्छा हो सकता है। तो आप में आप इसके अंदर एक रिस्क को कंसीडर करके एक स्मॉल क्वांटिटीज़ के साथ जा सकते हैं। और जो टाइम फ्रेम होगा रिस्क को समझकर वो लॉन्ग टर्म में रखिएगा तो ज़्यादा सेफ रहेगा। मैं सेफ्टी की बात कर रहा हूँ। शॉर्ट टर्म में भी आपका प्रॉफिट बन सकता है, ऐसा नहीं है। अगर ये तेज़ी के मोमेंटम बनी रही तो शॉर्ट टर्म में भी आपका मोर देन ट्वेंटी परसेंट और फिफ्टी परसेंट के टारगेट आराम से बन सकती है, अगर तेज़ी रही तो इस तरह की। तो इसमें कुछ क्वांटिटी आप बाय कर सकते हैं, बाय करके रख सकते हैं डिश टीवी के अंदर। आई I mean mean, अगर ये बीस रुपये की स्टॉक है तो आप मिनिमम हंड्रेड और वन थाउजेंड तो बाय कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा क्वांटिटी का रिस्क मत लीजिएगा, क्योंकि देखिए वीकली चार्ट जो आपको मैंने दिखा दिए कुछ खास चार्ट नहीं है इसके, कंपनी डूबती हुई थी और लेकिन अभी के जो रिजल्ट्स आए हैं वो एक रिकवरी की तरफ संकेत दे रहे हैं। बोर्ड ऑफ मीटिंग के अंदर जो चेंजेस आए हैं, झील के अंदर जो रिकवरी आई है, ऐसा लगता है कि मार्केट और ऊपर जा सकती है। तो शॉर्ट टर्म में भी एक चांसेस है कि आपका पैसा बनेगा, लॉन्ग टर्म में भी चांसेस है कि पैसा बनेगा। तो ऑफ कोर्स इसमें कुछ एंट्री लेनी चाहिए आपको। और अगर मैं पंद्रह मिनट के कैंडल पे देखूं तो आप देखो आज के दिन जो ये ट्रैप की गई है, ऐसे में आपको देखिए क्या करना चाहिए। या तो आप एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, ये सत्रह रुपये की जो लेवल है, सत्रह रुपये पचास पैसे, इस लेवल पे आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं अगर आपको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है तो। और अगर आप रिस्क ले सकते हैं, मिड टर्म होल्ड कर सकते हैं, तो स्टॉप लॉस मत लगाइएगा। स्टॉप लॉस लगाएंगे तो स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। तो ऐसे में आप अगर आपके पास क्वांटिटी स्मॉल है तो डेफिनेटली आप होल्ड कीजिए। क्वांटिटी अगर बहुत ज़्यादा है आपके पास तो आप इसमें क्वांटिटी को हाफ कर लीजिए और मतलब इतना ही रिस्क लीजिए जितना कि आप रिस्क इसे कैरी कर सकते हैं, लॉस देख सकते हैं।
तो डिश टीवी के लिए बस इतना ही। और अगर आपको फंडामेंटल ऑफ फाइनेंशियल्स की हेल्प चाहिए या फिर आपको एंट्री लेने में प्रॉब्लम होती है किसी भी स्टॉक से रिलेटेड, तो आप मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पे पिन कर सकते हैं, आप वहाँ पे आ सकते हैं, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगा। कुछ अच्छे फंडामेंटल्स वाले स्टॉक में अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाओ, मैं वहाँ पे आपको अच्छे फंडामेंटल के स्टॉक्स बताता हूँ। वहाँ पे अच्छे आपके रिटर्न बन सकते हैं, more than five percent, more than ten percent के रिटर्न बनेंगे आपके। तो न्यू चैनल है अभी, अगर आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, कमेंट में पिन कर दिया है। टेलीग्राम की लिंक अगर कमेंट में ओपन नहीं होती है तो वीपीएन ऑन कर लेना, वीपीएन लगाने के बाद ओपन लिंक हो जाएगी। लेकिन ज्वाइन करने से पहले आप ये भी समझ लीजिए कि अगर आप हर दिन पैसा कमाना चाहते हैं तो ये टेलीग्राम चैनल आपके लिए नहीं है, जहाँ पे आपको हर दिन पैसा बनाने का कॉल्स, बाय कॉल्स या फिर सेल कॉल्स नहीं मिलता है। ये पोजिशनल ट्रेडिंग है, कि शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग है। तो अगर आप भी इस तरह के ट्रेडर हैं, सेम टाइप के स्टाइल है आपकी, तभी आप आकर इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं।